हे गाइस, क्या हाल है? उम्मीद है आप लोग सब बहुत खुश हो गए और आप बहुत हेल्दी हो गए। You are taking a good care of your health. आज हम क्या बात करने वाले हैं सर इस वीडियो में? इस वीडियो में मैं आपसे एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ आपको कि बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो ये पूछते हैं कि सर जो थियरी सब्जेक्ट होते हैं जैसे कि law और ऑडिट, जो प्योर थियरी है, इनको क्या क्लासेस लेनी चाहिए या self study कर लेनी चाहिए? क्योंकि बहुत सारे अलग-अलग तरह के सीनियर्स होते हैं और वो बहुत अलग-अलग तरह के गाइडेंस होते हैं। कुछ कहते हैं यार तुम Shubham Singhal के लेक्चर ले लो, कुछ कहते हैं यार तुम self study कर लो। तो सर करना क्या चाहिए? देखो क्या करना चाहिए ना, ये बहुत सब्जेक्टिव टॉपिक है। ऐसा नहीं होता कि आपका फ्रेंड अगर self study कर रहा है तो आप भी self study कर सकते हो, या फिर आपका फ्रेंड अगर क्लास ले रहा है तो आपको भी क्लास लेनी चाहिए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। It is a very subjective thing. What does it depend on sir? It depends on first of all my interest. Just because law और audit is a theory subject, पर मेरा अगर उसमें इंटरेस्ट नहीं है ना तो मैं खुद से self study कर नहीं पाऊंगा। क्यों ऐसा बोल रहे हो सर? क्योंकि आपने अभी क्लासेस अगर लेनी शुरू हुई होगी तो आपने सोच समझा होगा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये अग्री करेंगे कि एफ आर और डी टी जैसे सब्जेक्ट्स होते हैं, इनको self study नहीं किया जा सकता, इसके लिए एक टीचर की ज़रूरत होती है। पर मैं ऐसे भी लोगों को जानता हूँ जिन्होंने एफ आर खुद से किया या फिर डायरेक्ट टैक्स खुद से कर लिया, और डायरेक्ट टैक्स में तो एक रैंकर भी है जिसको डायरेक्ट टैक्स में बहुत अच्छे मार्क्स भी आए थे। तो the point that I am trying to say here is that it is a very subjective thing. You never know if you are, if you find that subject very interesting, because जैसे सर law है, law में अभी क्या होता है, डायरेक्टर्स बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, लेकिन आगे सेबी है, फेमा है, इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड है, पहले सेकरा हुआ करता था, सरफेसी हुआ करता था, ये सारी चीज़ें ना इतनी इंटरेस्टिंग है नहीं जितना अगर आप एक सही क्लास ले लो तो वो टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है आपके लिए इंटरेस्टिंग बनाना। तो having said that, the point that I am trying to say here is that it is completely on you. One, if you are interested in the subject. Second, if you have good chunk of time. जैसे कि अगर आप law पढ़ना चाहते हो तो मैं आपको बताऊंगा self study कैसे होती है, तो उसके लिए बहुत समय लगता है। क्यों? क्योंकि जब आपको कोई प्रोविजन नहीं समझ आ रहा है तो आप सबसे पहले यूट्यूब में वीडियोस ढूंढोगे, और उसके बाद अगर आपको और भी नहीं समझ आए तो आप जाके बेयर एक्ट पढ़ोगे, कुछ और चीज़ें पढ़ोगे, कोई रेफरेंस बुक यूज़ करोगे। तो ये सारा होता है सर research, और ये सब research ऑलरेडी टीचर्स एक एक सब्जेक्ट के करके बैठे होते हैं। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका इंटरेस्ट कितना है और आपके पास कितना समय है। अगर आपके पास समय है तो you should go for self study definitely, because self study से आपका सब्जेक्ट पे बहुत ज़्यादा होल्ड आता है। लेकिन सर एट द एंड आपको ये भी समझना पड़ेगा, आठों में से कोई भी ऐसी सब्जेक्ट नहीं है जिस पे अपने को पीएचडी करना है। तो जो ग्रो-, दो ग्रुप के स्टूडेंट्स होते हैं, आप लोगों के लिए तो ये स्पेशल मैसेज है कि आप लोग आठों सब्जेक्ट के क्लासेस लो और फटाफट फटाफट क्लासेस देखो, उस ऑथर की बुक उठाओ और self study उसके बाद शुरू कर दो क्लासेस के बाद, because you don't have time to do PhD in any single subject, right? Now coming to the main topic, sir, if you were to self-study audit and law, how would you go about it? तो मैं आपको बेसिक स्टेप बता देता हूँ सर। अगर आपको self study करनी है तो आपके पास होना चाहिए ICAI का मॉड्यूल और एक रेफरेंस बुक। रेफरेंस बुक क्या है सर? मार्केट में अगर मैं आपको बताऊं तो सबसे अच्छी ऑडिट के लिए रेफरेंस बुक है पंकज गर्ग सर की बुक, और law के लिए है मुनीश भंडारी सर की बुक। तो ये रेफरेंस बुक है सर जिसमें पूरी महाभारत, रामायण, कथा सब कुछ लिखी हुई है। आपको कोई भी चीज़ ऐसी नहीं मिलेगी जो इस बुक में नहीं है। ये बुक आपके पास होनी चाहिए ताकि आप इसको रेफरेंस बना सको। लेकिन सर आईसीआई मॉड्यूल भी आपको बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जैसे मुनीश भंडारी सर के बुक में क्या होता है, आईसीआई के मॉड्यूल से भी बहुत सारी चीज़ें ज़्यादा दी होती है जो शायद हमारे लिए रेलिवेंट नहीं है। और मैं तो आजकल ये मानने लग गया हूँ कि आईसीआई के मॉड्यूल को you will have to stick at least to the content, उससे ज़्यादा आपको पढ़ के कोई फायदा नहीं होने वाला। तो आपको आईसीआई मॉड्यूल को अपना बेस बनाना पड़ेगा और जहां पे आपको कंफ्यूजन हो रहा है वहां पे आपको रेफरेंस बुक को यूज करना पड़ेगा। सर इससे तो आप एक एक चैप्टर करके पढ़ोगे तो समय लगने वाला है, you will have to invest good chunk of time. Once you are done with it, completing the reference book is not enough, because मैंने ऑडिट में सर पंकज गर्ग सर की रेफरेंस बुक यूज़ की थी, लेकिन मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई थी कि मैंने ये नहीं सोचा था कि मैं लास्ट डे पे इसको समराइज कैसे करूंगा, रिवाइज कैसे करूंगा। तो अभी उसके लिए आपके पास सोल्यूशन है, आपके पास ऑडिट का भी सोल्यूशन है, law का भी सोल्यूशन है। law में आप मेरे जो समरी नोट्स है और क्वेश्चन बैंक है वो ले सकते हो और उसको लास्ट डे रिविजन के लिए वो अल्टीमेट सोल्यूशन है जैसा कि उसका नाम है। और आप आईसीआई मॉड्यूल मुनीश भंडारी सर की बुक रेफ, मेरा समरी नोट्स और क्वेश्चन बैंक ले करके आप पूरा मिला करके आपको पढ़ना पड़ेगा। पहले आपको रेफरेंस बुक से पढ़ना पड़ेगा और फिर आपको स्टडी मॉड्यूल, समरी मॉड्यूल पे धीरे धीरे अपना कंट्रोल लाना पड़ेगा। सर जनरली कितने घंटे लगते हैं self study में? तो अगर मैं आपको बताऊं तो अगर आप समझ लो self study आप रोज करोगे, अगर आप self study कर रहे हो तो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि एक साथ बैठ के आप क्लासेस जैसे देखते हो वैसे देख नहीं सकते, आपको थोड़ा दिन में तीन चार घंटे, तीन चार घंटे ही दे सकते हो आप मैक्सिमम। तो अगर आप self study कर रहे हो ना तो आप समझ लो आपको करीबन एक महीने मिनिमम चार घंटे, तो 120 hours is what you will have to put in for just going through the ICAI module and the reference notes. उसके बाद आपको समरी नोट्स और क्वेश्चन बैंक फर्स्ट रिविजन में करना पड़ेगा। <clears throat> और क्वेश्चन बैंक और समरी नोट सर आपको साथ साथ भी करना पड़ेगा। अगर आप क्वेश्चन बैंक पूरा सॉल्व करोगे तो शायद आपको, आप समझ लो तीस घंटे और ले लो तो करीबन आपको एक सौ पचास घंटे लगने वाले हैं। अब सर रेफरेंस बुक जो है वो आ, कैसे यूज करना है वो आपको बस जनरली जैसे मुनीश सर की बुक है तो आपको बस you will have to start reading it and you will have to read all the concepts. The only problem while speaking I realize that अगर आप क्लासेस नहीं लेते हो तो आपको यहाँ पे एक प्रॉब्लम होती है कि आपको ये नहीं समझेगा कि क्या बहुत इंपॉर्टेंट है और क्या कम इंपॉर्टेंट है। वहां पे आपका बेसिस सिर्फ ये हो जाएगा कि अरे कहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं और कहाँ से कम क्वेश्चंस आते हैं। लेकिन अगर आप नवंबर 21 का जो अभी दिसंबर में एग्जाम हुआ वो अटेम्प्ट का पेपर उठा के देखोगे तो इन्होंने बहुत सारे सेक्शन से नए क्वेश्चंस बनाए थे, तो रिपीटेड क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं। तो वहां पे आपको प्रॉब्लम ये होगी कि आपको समझ नहीं आएगा फोकस कहाँ करना है, कहाँ पे अमेंडमेंट हुए, कहाँ पे you know ज़्यादा फोकस करना है, उसमें आपकी बहुत ज़्यादा एनर्जी जाने वाली है। लेकिन you will have to go slow and smooth chapter by chapter. उसके बाद सर रिवीजन तो आप मेरे पे छोड़ दो, अगर आप मेरे स्टूडेंट हो नहीं हो, आपको बस समरी नोट्स होना है, आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे आ जाओ, रिवीजन वीडियो रिवीजन तो आप पूरा मेरे पे छोड़ दो। रिवीजन मैं मैराथन भी करवाऊंगा, आपको मैं टारगेट्स दूंगा, शेड्यूल बना के दूंगा, आपको कितने समय में रिवीजन करना है, दो रिवीजन तो करवा के दूंगा, वो मेरी गारंटी है।
उसके बाद सर आपको एक टिप दे दूं self study के लिए, try to spread it over number of days, जैसा कि मैंने आपको बताया। और जब आप 30 दिन में मान लो स्प्रेड कर रहे हो ना, तो आज जो आप 4 घंटे पढ़ रहे हो ना, it is very important, it is of utmost important that कल सुबह आप उसको जब नया चैप्टर शुरू कर रहे हो उसके पहले एक बार पूरा रिवाइज कर रहे हो, ताकि रिविजन से रिटेंशन बढ़ता है सर। और जितना ज़्यादा रिवाइज करोगे ना उतना आपको रिटेन होती जाएगी चीज़ें, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस तरीके सर से सर आप law और ऑडिट के सिलेबस को self study कर सकते हो। आपको आपके समरी नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मेरे समरी नोट्स होने के बावजूद भी जैसे आपको लगता है अरे डायरेक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और अगर मैं लिख लिख के पढ़ूँ तो मेरे को ज़्यादा रिटेन होता है, तो आप फिर भी बना सकते हो, क्योंकि देयर इज़ नो, ऐसा नहीं है सर ये सारी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ ना, it is not written in stone. इससे कम या ज़्यादा बहुत सारी चीज़ें करके भी आप पास हो सकते हो, लेकिन I just told you what is the basic requirement. इसके बाद अगर आपको लगता है नहीं मैं पूरे law का समरी नोट्स बनाऊंगा तो आप वो भी बना सकते हो। लेकिन दोस्त अगर आप बोथ ग्रुप दे रहे हो तो प्लीज़ याद रखना अपने को कोई भी सब्जेक्ट में पीएचडी नहीं करनी है, अपने को 100 में से सिर्फ 60 का टारगेट लेके चलना है एग्जेम्पशन। पर सर एग्जेम्पशन का टारगेट लेके चलेंगे तो 40 आएगा, नहीं, मैंने इसे एग्जेम्पशन, अपने को एग्जेम्पशन आएगा उस लेवल की तैयारी अपन करने वाले हैं, लेकिन अपने को 100 में से 100 नहीं लाना है। तो we will have to understand that what is important, what is not important, and we will have to plan accordingly. तो सर अगर आपके पास बहुत समय है तो self study का अप्रोच ये रहेगा, मुनीश भंडारी सर की या पंकज गर्ग सर की बुक उठाओ और पढ़ना शुरू कर दो सर। और अगर नहीं कॉन्फिडेंस है, डर लग रहा है, तो मेरे लेक्चर्स तो हैं ही आपके लिए। और अगर फिर भी नहीं डर नहीं लेने हैं लेक्चर्स तो आपको पास समरी वीडियोस मिल जाएंगे। अभी लेटेस्ट समरी वीडियोस आने बाकी है, वो मैं ले आऊँगा आप लोगों के लिए बहुत जल्द, जैसे कि एक बार आरटीपी आ जाए और फिर सर आपका law का टेंशन बिल्कुल भी नहीं रहेगा, वो मेरे हाथ छोड़ देना, ठीक है। Thanks a lot for watching guys. I hope this video was helpful for you. If yes, do click on the like button and please do share with your friends, and it will help me to reach out to more number of people. Thanks a lot for watching. See you in the next video. Bye bye.